नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ फटी एड़ियों के विषय में। अब फटी एड़ियों को कहें अलविदा इस चमत्कारी तरीके से। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में जो ऊपर आई बटन दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक कर कर भी इससे रिलेटेड और वीडियो को देख सकते हैं। आप फटी एड़ियों को कहें अलविदा इस चमत्कारी तरीके से। व्यस्त दिनचर्या के चलते हम अपने शरीर के कई हिस्सों का ख्याल रखना भूल जाते हैं, जिनमें पैरों की एड़ियां एक हैं। खून का संपूर्ण प्रवाह न होने से या ज़्यादा समय पानी में काम करने से हमारे पैरों का पिछला हिस्सा यानी एड़ियों में दरारें आने लगती हैं, जिसे हम फटी हुई एड़ियों का नाम देते हैं। फटी हुई एड़ियाँ दिखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, वह आपकी खूबसूरती को ख़राब कर देती हैं तथा दर्द का एहसास देती हैं। आज हम आपको बताएंगे कैसे आप अपनी एड़ियों की देखभाल कर सकते हैं, कर सकते हो और आप पा सकते हैं सॉफ्ट और मुलायम एड़ियाँ बिल्कुल दो साल के बच्चे की तरह। आपको इसके लिए, इस औषधि को तैयार करने के लिए क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता है। आपको सिर्फ ज़रूरत है दस गोलियां एस्प्रिन की, एस्प्रिन की दस गोलियां, दूसरा ढाई सौ एम एल मेडिसिनल अल्कोहल। अब आपको करना क्या है, इसको तैयार करने की विधि, एस्प्रिन की गोलियों को पीस कर चूर्ण बना लें और फिर उसमें अल्कोहल डालकर अच्छी तरह से मिला लें। मिलाने के बाद इस मिश्रण को एक से दो दिनों तक वैसे ही छोड़ दें। आपको उसको बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, उसको कहीं सुरक्षित स्थान पर रख दें। दो दिन के बाद बाद में एक सूती कपड़ा लेकर उसे इस मिश्रण में अच्छी तरह भिगोकर अपनी एडियो पर रखें। उसे किसी, अपनी एडियो को किसी लिफाफे से अच्छी तरह ढक लें, सूती कपड़े के साथ ढक लें और अपनी जुराबें पहन लें।
और पूरी रात इसे वैसे ही सूखने के लिए छोड़ दें। सुबह अपने पैर कोसे पानी से धो लें। सिर्फ 10 दिन में इसे लगातार अपनाएं और नतीजे हैरान करने वाले होंगे। तो दोस्तों, आप भी इस चमत्कारिक तरीके का, इस चमत्कारी औषधि का प्रयोग करके अपनी फटी एड़ियों को से छुटकारा पा सकते हैं, उनको सॉफ्ट और मुलायम बना, बना सकते हैं बच्चों की तरह। जैसे बच्चों की एड़ियाँ मुलायम होती हैं, सॉफ्ट होती हैं, आप भी वैसे ही इस चमत्कारिक तरीके के प्रयोग से बना सकते हैं। ये थी दोस्तों हमारी वीडियो। अब फटी एड़ियों को कहें अलविदा इस चमत्कारी तरीके से। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका, उन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। धन्यवाद दोस्तों।